जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी कथा लेकर आई हूँ जिससे हम जानेंगे ब्रजरज की महिमा। वैसे तो दोस्तों, हम ब्रजरज की महिमा का बखान कुछ शब्दों में तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। ब्रज की रज चंदन बनी, माटी बनी अबीर, कृष्ण प्रेम रंग घोल के लिपटे सब ब्रजबीर। ब्रज की रज भक्ति बनी, ब्रज है कान्हा रूप, कण कण में माधव बसे, कृष्ण समान स्वरूप। ऐसे ही हमारे संतों ने अपने अपने शब्दों में ब्रजरज की महिमा का बखान किया है। तो आज मैं आपको एक कथा सुनाती हूँ कि ब्रजरज की महिमा कितनी है, तो आइए सुनिए। शोभा नाम की एक औरत जिसकी बहन वृंदावन में रहती थी, एक दिन वह उसको मिलने के लिए वृंदावन गई। शोभा जो कि काफ़ी पैसे वाली औरत थी, लेकिन उसकी बहन कीर्ति जो कि वृंदावन में रहती थी, ज़्यादा पैसे वाली नहीं थी, लेकिन दिल की बहुत अच्छी थी। यह कह सकते हैं कि दिल की बहुत अमीर थी। उसका पति मिट्टी के घड़े बनाने का काम करता था। शोभा काफ़ी सालों बाद अपनी बहन को मिलकर बहुत खुश हुई, लेकिन उसमें थोड़ा सा अपने पैसे को लेकर घमंड भी था। वो कीर्ति के घर हर छोटी बात पर उसकी चीज़ों में से नुक्स निकालती रहती थी, लेकिन कीर्ति जो थी उसको कुछ ना कह, बस यही कह देती थी कि बिहारी जी की इच्छा। लेकिन शोभा हर बात पर उसको नीचा दिखाने की कोशिश करती। कीर्ति ने अपनी तरफ से अपनी बहन की आवभगत में कोई कमी ना छोड़ी। उसने अपनी बहन का पूरा ख्याल रखा। उसने उसको वृंदावन के सारे मंदिर के दर्शन करवाए और उनकी महिमा के बारे में बताया। शोभा यह दर्शन करके खुश तो हुई और उसने महिमा भी सुनी, लेकिन उसका इन चीज़ों में इतना ध्यान नहीं था। बस दर्शन करके वापस आ गई। उसको वृंदावन में रहते हुए काफ़ी दिन हो गए थे। एक दिन वह अपनी बहन से बोली कि कीर्ति, अब बहुत दिन हो गए तेरे घर रहते हुए, अब मुझे अपने घर जाना चाहिए। तो कीर्ति थोड़ी सी उदास हुई और बोली, बहन कुछ दिन और रुक जाओ। शोभा बोली, नहीं, काफ़ी दिन हो गए मुझे आए हुए, घर में मेरा पति और बच्चे अकेले हैं, उनको सास के सहारे छोड़कर आई हूँ, अब मैं फिर कभी आऊँगी। जब शोभा वापस जाने लगी तो कीर्ति, जो कि शोभा की बड़ी बहन थी, उसने अपनी छोटी बहन को उपहार स्वरूप मिट्टी का घड़ा दिया। घड़े को देखकर शोभा हैरान सी हो गई और मन में सोचने लगी कि कोई उपहार में घड़ा भी देता है। लेकिन कीर्ति के बार बार आग्रह करने पर उसने अनमने मन से घड़ा ले लिया। जब शोभा जाने लगी तो कीर्ति की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन शोभा उससे नजरें चुराती हुई जल्दी जल्दी वहां से चली गई।
सारे रास्ते शोभा यही सोचती रही कि मैं घर जाकर अपनी सास और पति को क्या बताऊंगी कि मेरी बहन ने मुझे घड़ा उपहार में दिया है। उसको इस बात से बहुत लज्जा आ रही थी। उसने सोचा कि मैं घर में जाकर झूठ बोल दूंगी कि घड़ा मैंने खरीदा है, मुझे तो मेरी बहन ने काफ़ी कुछ दिया है। इसी तरह सोचती सोचती घर पहुंची और उसने घर जाकर घड़ा अपनी रसोई के ऊपर रख दिया। उसके मन में बहुत ही गुस्सा आ रहा था कि मेरी बहन इस लायक भी नहीं कि छोटी बहन को कुछ पैसे उपहार दे सके। एक घड़ा पकड़ा दिया। अब उसको अपने घर आए काफ़ी दिन हो गए। गर्मियों के दिन थे, तभी उसके गांव में पानी की बहुत दिक्कत आने लगी। कुएं में, नदियों में पानी सूख गया। उसके गांव के लोग दूर दूर से पानी भरकर लाते थे। पैसे होने के बावजूद भी शोभा को पानी के लिए बहुत दिक्कत हो रही थी। एक दिन शोभा बहुत दूर जाकर पानी भर रही थी। वहां और भी औरतें पानी भरने के लिए आई हुई थी। जल्दी पानी भरने की होड़ में धक्का मुक्की में शोभा का घड़ा टूट गया। शोभा दूसरी औरतों पर चिल्लाने लगी, यह आपने क्या किया? बड़ी मुश्किल से तो मैंने पानी भरा था, आप लोगों ने धक्का मुक्की करके मेरा घड़ा तोड़ दिया। अब वह उदास मन से घर आई। उसके पास कोई और दूसरा बर्तन भी नहीं था पानी भरने के लिए। तभी अचानक उसको अपनी बहन के दिए हुए घड़े की याद आई तो उसने रसोई के ऊपर से घड़ा उतारा और फिर चल पड़ी दूर पानी भरने के लिए। जब कुएं पर पहुंची तो अभी भीड़ कम हो चुकी थी। वह घड़े में पानी भरकर घर लाई। उसका पति खेतों से वापस आया। गर्मी अधिक होने के कारण वह गर्मी से बेहाल हो रहा था और आकर उसने कहा, शोभा, क्या घर में पानी है? क्या एक गिलास पानी मिलेगा? शोभा ने कहा, हाँ, मैं अभी भरकर लाई हूँ। उसने उस घड़े में से एक गिलास भरकर पानी अपने पति को दे दिया। गले में से पानी उतरते ही उसका पति एकदम से उठ खड़ा हुआ और बोला, यह पानी तुम कहाँ से लाई हो? शोभा एकदम से डर गई कि शायद मुझसे कोई भूल हो गई है। तो उसने कहा, क्यों, क्या हुआ? उसका पति बोला, यह पानी नहीं, यह तो अमृत लग रहा है। इतना मीठा मैंने पानी आज तक नहीं पिया। यह तो कुएं का पानी लग ही नहीं रहा, यह तो लग रहा है कि किसी मंदिर का अमृत है। शोभा बोली, मैं तो कुएं से ही भर कर लाई हूँ, यह देखो घड़ा भरा हुआ है। उसके पति ने कहा, यह घड़ा तुम कहाँ से लाई थी? उसने कहा, जब मैं वृंदावन से वापस आ रही थी तो मेरी बहन ने मुझे दिया था।
यह सुनकर उसका पति चुप हो गया। अब शोभा का पति बोला कि मैं थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहा हूँ, जब तक तुम भोजन तैयार करो। शोभा ने उसी घड़े के जल से दाल चावल बनाए। घड़े के पानी से दाल चावल बनाने से खुशबू पूरे गांव में फैल गई। गांव के सब लोग सोचने लगे कि आज गांव में कहाँ उत्सव है जो इतनी अच्छी खुशबू आने लगी है। सब लोग एक एक करके खुशबू को सूंघते हुए शोभा के घर तक आ पहुँचे। साथ ही उसका पति भी आ गया। उसने आकर पूछा कि आज तुमने खाने में क्या बनाया? शोभा ने कहा, मैंने तो दाल चावल बनाए हैं। सब लोग हैरान हो गए कि दाल चावल की इतनी अच्छी खुशबू। सब लोग शोभा का मुंह देखने लगे कि आज तो हम भी तेरे घर पे दाल चावल ही खाकर जाएंगे। उसने किसी को मना नहीं किया और थोड़ी थोड़ी दाल चावल सबको दिए। दाल चावल खाकर सब लोग उसे कहने लगे, यह दाल चावल नहीं, ऐसे लग रहा है कि हम लोग अमृत चख रहे हैं। शोभा के पति ने कहा, तुमने आज दाल चावल कैसे बनाए? शोभा ने कहा कि मैंने तो यह घड़े के जल से ही दाल चावल बनाए हैं। शोभा का पति बोला, तेरी बहन ने तो बहुत अच्छा उपहार दिया है। अगले दिन जब शोभा घड़ा भरने के लिए जाने लगी तो उसने देखा घड़ा तो पहले से ही भरा हुआ है। उसका जल वैसे का वैसे ही था जितना कल वो लेकर आई थी। उसमें से खाना भी बनाया था, जल भी पिया था, लेकिन फिर भी घड़ा भरा हुआ था। शोभा एकदम से हैरान हो गई, यह कैसे हो सकता है? अचानक उसी दिन उसकी बहन कीर्ति उससे मिलने के लिए उसके घर आई। शोभा अपनी बहन को देखकर बहुत खुश हुई, उसको गले मिली और उसको पानी पिलाया। उसने अपनी बहन को कहा, यह जो तूने घड़ा दिया यह तो बहुत ही चमत्कारी है। मैंने तो तुच्छ समझकर रसोई के ऊपर रख दिया था, लेकिन जब से मैंने इसमें जल भरा तब से ये वैसा का वैसा ही पड़ा है। इसका जल इतना मीठा है कि इसके जल से मैंने दाल चावल बनाए जो कि अमृत के समान बने। उसकी बहन बोली, अरे ओ मेरी भोली बहन, क्या तू नहीं जानती कि यह घड़ा ब्रज की रज यानी वृंदावन की माटी से बना है, जिस पर साक्षात किशोरी जी और ठाकुर जी नंगे पांव चलते हैं, उसी रज से यह घड़ा बना है। यह घड़ा नहीं, साक्षात किशोरी जी और ठाकुर जी के चरण तुम्हारे घर पड़े हैं। किशोरी जी और ठाकुर जी का ही स्वरूप तुम्हारे घर आया है। यह सुनकर उसकी बहन अपने आप को कोसती हुई और शर्मिंदा होती हुई अपनी बहन के कदमों में गिर पड़ी और बोली, मुझे क्षमा कर दो जो मैं वृंदावन की रज की महिमा को ना जान सकी। जिसकी माटी में इतनी शक्ति है तो उस बांके बिहारी और लाडली जू में कितनी शक्ति होगी।
मैं अज्ञानी मूर्ख न जान सकी, मुझे ब्रज की महिमा और उसकी महत्ता का नहीं पता था, मुझे क्षमा कर दो। उसकी बहन उसको उठाकर गले लगाती हुई बोली कि हे बहन, किशोरी जी और ठाकुर जी बहुत ही करुणावतार हैं। तुम्हारे ऊपर उनकी कृपा हुई जो इस घड़े के रूप में, इस रज के रूप में तुम्हारे घर पधारे। शोभा बोली, बहन तुम्हारे ही कारण मैं धन्य हो उठी हूँ, तुम्हारा लाख लाख धन्यवाद। यह कहकर दोनों बहनें आंखों में आंसू भरकर एक दूसरे को गले लगाकर रोने लगी। तो दोस्तों, आज की कथा में बस इतना ही। तो आप सबने जाना कि ब्रजरज की क्या महिमा है। ऐसी ही कथाओं के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, बोलिए ब्रजरानी की जय।